दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे बिहार के मौसम के बारे में, जिसमें आपको बताएंगे कि आज रात को और आने वाले चार से पाँच घंटों के दौरान जो बारिश की गतिविधि होने वाली है उसके बारे में आपको ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको लगातार जानकारी दी है, बिहार के क्षेत्रों पर उनतीस अप्रैल की दोपहर बाद बारिश की गतिविधि शुरू हो जाएगी। आज उनतीस अप्रैल है और बारिश की गतिविधि आज बिहार के अधिकतर जगहों पर शुरू होने वाली है अगले कुछ घंटों के दौरान। उसके बारे में आपको ताज़ा रिपोर्ट बताएंगे इस वीडियो में। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि बिहार मौसम की सटीक जानकारी आपको रोजाना समय पर मिलती रहेगी। किसान भाइयों, हमारे चैनल पर यानी कि मौसम अपडेट बिहार यूट्यूब चैनल पर ग्यारह हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। जल्दी हम पंद्रह हज़ार का आंकड़ा पार करेंगे। तो आपसे निवेदन है, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, रोजाना आपको मौसम की सही जानकारी मिलती रहेगी। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे मौसमी सिस्टमों के बारे में, उसके बाद हम बात करेंगे आने वाले चार से पाँच घंटों के दौरान बिहार के क्षेत्रों पर बारिश की गतिविधि कहाँ पर हो सकती है और कहाँ पर कितनी बारिश की संभावना है, उसके बारे में भी आपको विस्तार से बताएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा जरूर देखें। फिलहाल दोस्तों, सबसे पहले मौसमी सिस्टमों की बात करें तो बिहार के पूर्वी भागों के आसपास यानी कि यहाँ पर एक सर्कुलेशन बना हुआ है और दोस्तों इस सर्कुलेशन के कारण आज बिहार की कई जगहों पर बादलों की आवाजाही है। यहाँ पर आप देख सकते हो अभी की गतिविधियां हम वर्तमान स्थिति आपको बता रहे हैं। बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों के आसपास भी बादल हैं, साथ में जो बिहार के उत्तर पूर्वी तराई वाले क्षेत्र हैं यहाँ पर भी कुछ स्थानों पर बादलों की आवाजाही अगले कुछ घंटों के दौरान बढ़ेगी। यानी कि कुल मिलाकर आज मौसमी बदलाव हुआ है। बिहार, झारखंड, साथ में जो पूर्वी भारत के राज्य हैं यहाँ पर लगभग सभी जगहों पर आज पूर्वीय हवाएं चल रही हैं। पूर्वी हवाएं लगातार यहाँ पर पहुंच रही हैं। जब भी पूर्वी हवाएं या नमी वाली हवाएं जब एकत्रित होती हैं या एक जगह पर पहुंचती हैं तो वहां पर बादलों का निर्माण होता है और बारिश की गतिविधि शुरू होने की संभावनाएं रहती हैं। आज बिहार के दक्षिणी पूर्वी भागों के आसपास काफ़ी घने बादल हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हम अभी की गतिविधियां आपको बता रहे हैं और अगले कुछ घंटों के दौरान यहाँ पर बादलों की आवाजाही बढ़ेगी। किसान भाइयों, जो अगले चार से पाँच घंटों के दौरान विशेष बारिश की गतिविधियां हो सकती हैं उसमें जो पश्चिम चंपारण के क्षेत्र हैं, कुछ पूर्वी चंपारण, साथ में सीतामढ़ी, शिवहर और मधुबनी, दरभंगा, सुपौल, मधेपुरा, कोसी, पूर्णिया, अररिया, साथ में किशनगंज और कटिहार के क्षेत्र हैं, कोसी, खगड़िया, इन सभी क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही रहेगी और काफ़ी धुंधला मौसम यहाँ पर देखने को मिलेगा। कुछ स्थानों पर हल्की मध्यम बारिश के साथ इक्का दुक्का जगहों पर अच्छी बारिश की गतिविधियां भी हो सकती हैं। साथ में दोस्तों जमुई के कुछ क्षेत्र हैं, कुछ बांका, मुंगेर और भागलपुर के दक्षिणी पूर्वी भाग हैं, कुछ नवादा और गया के भी कुछ एक इलाकों पर बादलों की आवाजाही रहेगी। औरंगाबाद, रोहतास, भभुआ के क्षेत्रों पर भी बादलों की आवाजाही यहाँ पर अगले कुछ घंटों के दौरान बढ़ेगी। यानी कि कुल मिलाकर आज बिहार के क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही बढ़ जाएगी और कुछ स्थानों पर बारिश की गतिविधि भी शुरू होने की संभावना है। इसका मेन कारण है बिहार के पूर्वी क्षेत्रों के आसपास बना सर्कुलेशन और सर्कुलेशन की वजह से लगातार अब नमी वाली हवाएं और पूर्वी हवाएं बिहार के क्षेत्रों पर पहुंच रही हैं। तो उम्मीद करते हैं आज 29 अप्रैल है और 30 अप्रैल को गतिविधियां और बढ़ जाएगी और 1, 2 और 3 मई के बीच में काफ़ी जगहों पर अच्छी बारिश की गतिविधि दर्ज की जाएगी। तो लगातार आपको अपडेट मिलती रहेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में वीडियो को लाइक भी जरूर करें ताकि हमारा मनोबल बना रहे। दोस्तों मिलेंगे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, thank you.